चलिए, गुड इवनिंग। और सबसे पहली न्यूज़ ये है कि JAIIB का जो फर्स्ट पेपर है, JAIIB का फर्स्ट पेपर शिफ्ट कर दिया गया है आई आई बी एफ ने।
आवाज में कुछ दिक्कत आ रही है सर।
और जो वो शिफ्ट हुआ है वो शिफ्ट हुआ है, आवाज़ ब्रेक हो गया था बीच में। हेलो हेलो, आवाज़ आ रही है? ठीक है। हम्म तो <clears throat> ये जो सबसे पहले जो शिफ्ट हुआ है वो सिक्स्थ ऑफ मार्च को हो गया है। और मुझे लगता है कि स्ट्रेटेजिकली आपके लिए ये बहुत अच्छा एक कहना चाहिए कि पेपर का प्रिपरेशन का वो बहुत अच्छा हो गया है कि ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन जो फर्स्ट आपका है वो ट्वेंटी सिक्स और ट्वेंटी सेवन को हो गया है। और उसके बाद में जो आपके जो फर्स्ट पेपर है वो फर्स्ट पेपर आपका होगा, जो फर्स्ट पेपर होगा वो आपका सिक्स सिक्स्थ ऑफ मार्च को होगा। और आपके लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि JAIIB आप इस बार पास कर लें, ठीक है। और क्योंकि देखिए पहले जो एग्ज़ाम शेड्यूल हुआ था वो जनवरी में हुआ, फिर थोड़ा शिफ्ट किया, फिर वो फेब में हुआ, फिर वो फेब और मार्च में हो गया। तो इस तरह से देखा जाएगा बहुत अच्छा एक सेटअप हो चुका है, ठीक है। तो बार बार डिस्टर्बेंस हो जा रही है। तो अल्टीमेटली आप सभी को शुभकामनाएं और आप अपनी प्रिपरेशन अच्छा करें। और हम लोग चलते हैं।
ये क्या बोल रहे हैं, ओके समझ गए। अच्छा अच्छा, मतलब जो फर्स्ट पेपर है वो फर्स्ट पेपर ट्वेंटी सिक्स को है और सेकंड पेपर आपका, एक मिनट में वो जो दोबारा से देख लेता हूँ, वो शायद मैं आपको थोड़ा गलत बता रहा हूँ। अच्छा ठीक है, पूरा शिफ्ट हो गया है, मुझे लगा था शायद फर्स्ट पेपर आगे बढ़ा दिया। ठीक ठीक ठीक। आ, जनवरी वाला जो फर्स्ट पेपर है सॉरी वो ट्वेंटी सिक्स को और सेकंड पेपर ट्वेंटी सेवन को और JAIIB का थर्ड पेपर जो है सिक्स मार्च को। लेकिन इसने वो वाली बात अभी भी रखी कि ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन को फर्स्ट और सेकंड पेपर कर दिया है। ठीक है, तो ठीक है, स्ट्रेटजी के हिसाब से हम लोग क्या करेंगे कि इस टॉपिक के बाद, ये जो टॉपिक अभी हमें करना है, इस टॉपिक के बाद फिर हम दोबारा फर्स्ट और सेकंड पेपर पर कंसंट्रेट हो जाएंगे। ठीक है, और जो हमारा फर्स्ट स्टार्टिंग होगा वो ट्वेंटी सिक्स ट्वेंटी सेवन से होगा और फिर सिक्स मार्च को होगा। ठीक है, वो मैंने थोड़ा गलत बोल दिया, मुझे लगा कि शायद फर्स्ट शिफ्ट किया है। चलो चलिए, तो आज शुरू करते हैं data communication network and E F T system का हाफ पोर्शन हमने कवर कर लिया था। अब चलते हैं हम हाफ पोर्शन की तरफ।
यहाँ तक हमने टोपोलॉजी के बाद अब हम शुरू करेंगे इंटरनेट। तो इंटरनेट के बारे में अगर बात करें तो बेसिकली जब बहुत सारे नेटवर्क ऐड हो जाते हैं तो उसी को हम इंटरनेट बोलते हैं। बहुत सारे नेटवर्क ऐड हो जाते हैं, मीन्स कहीं का लैन में कुछ काम हो रहा है, कहीं केरला में कुछ काम हो रहा है, जे एंड के में कुछ काम हो रहा है, दिल्ली में कुछ काम हो रहा है। अगर उनको सबको कनेक्ट करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, नेटवर्क बन जाएगा। ठीक है, तो इसको नाम दिया गया है internet is global network of networks, different networks का अगेन नेटवर्क, लेकिन इसमें एक वर्ड जुड़ गया क्या, global. It is a system of computers which allow user computers exchange data, messages, files etcetera. With any of the mile millions of computer the world over having connectivity to internet. तो इसमें हम पुराने उस पर नहीं जा रहे हैं, पुराने किसी हिस्ट्री पे नहीं जा रहे हैं, सीधे हम बात करेंगे नए जो हमारे आजकल के चल रहे हैं। ठीक है, तो इसमें देखिए सबसे पहले the connection to the host computer of I S P is established through the interface protocol software. अब देखिएगा ये जो प्रोटोकॉल है, प्रोटोकॉल को हमने बोलता सेट ऑफ रूल्स, कि आप उससे कम्युनिकेट कैसे करते हैं, तो सेट ऑफ रूल्स। और बोला इंटरफेस, इंटरफेस मीन्स आप और कंप्यूटर, तो इसने बोला the connection to the host computer, एक होस्ट कंप्यूटर है of the I S P internet service provider is established through the interface protocol software. तो इसके लिए एक प्रोटोकॉल सॉफ्टवेयर है जो आपस में लिंक करता है। In India following two protocols are available. यहां से वन क्वेश्चन आपका पूछा जा सकता है, एक क्वेश्चन आपका एग्जाम में आ सकता है। तो उसमें क्या हुआ, एस एल पी, तो इसका नाम इन्होंने स्लिप लिखा हुआ है, serial line protocol, serial line protocol, और दूसरा है P P P, point to point protocol. तो हमारे interface protocol two protocol use होती हैं इंडिया में। ठीक है, उसके बाद अगर हम देखेंगे तो नेक्स्ट पॉइंट पे आता है हमारा to browse through the internet information browser software is required. The widely used browsers are, first कौन सा है, तो ब्राउजर्स कौन कौन से हैं? Mozilla Firefox, Microsoft Internet Explorer, Google Chrome, Safari और ओपेरा। तो ये कुल मिलाकर के हमारे इतने जो हैं ब्राउजर्स हैं, ठीक है। अब इस ब्राउजर्स में जैसे इसमें येलो कलर से लिखे हुए ये तीन ऐड हुए हैं, पहले ये नहीं ज़्यादा सुनने में मिलते थे, तो ये पुराने हैं, लेकिन इसमें एक एक नेटस्केप नेटस्केप नेविगेटर भी होता था, लेकिन इसका नाम यहाँ पर दिया नहीं है। तो ये ब्राउजर है, ठीक है। तो क्या है, to browse then browse through internet, information browser software. तो ये जो है इंफॉर्मेशन ब्राउजर सॉफ्टवेयर है, ये जो है प्रोटोकॉल सॉफ्टवेयर है, ठीक है। ब्रॉडबैंड की बात कर रहे हैं तो ब्रॉडबैंड में क्या बातें हैं, truly is the most use, आजकल सब जगह यही यूज हो रहा है। और इसमें क्या है, different form such as digital subscriber line, D S L line पे, तो it is offered in D S L, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है, डिजिटल सब्सक्राइबर लाइन, ठीक है। फिर क्या है, cable modem, optical fibre, wireless और satellite, and broadband over power lines B P L. तो बी पी एल का क्या है, broadband over power lines, B P L, broadband over. कई बार क्या होता है जब क्वेश्चन आता है तो इसकी सिंपल एब्रीविएशन हम लोग नहीं कर पाते, तो अगर आप इस समय सुन रहे हैं तो आप एब्रीविएशन भी इसकी कर पाएंगे। अब क्योंकि जो आपका फर्स्ट पेपर JAIIB का है तो हम इसका हमारा नेटवर्क वाला टेक्नोलॉजी वाला पूरा कर लेंगे, मार्केटिंग में एक दो टॉपिक वो पूरे कर लेंगे, और अब हम एथिक्स का हमारा जाएगा वो भी कर लेंगे, तो हमारा course तो पूरा हो जाएगा। लेकिन अगर आप रिवाइज नहीं करेंगे तो सब यूजफुल नहीं रहेगा, ठीक है। अब आती है बात internet access services. Internet access services, internet provides access to huge amount of information such as text, graphic, sound, software over the internet. Internet services can be classified in the following four different categories. Four different categories. <clears throat> तो four different category जो है उसके बारे में बात करते हैं।
तो सबसे फर्स्ट जो है communication services, electronic mail, telnet, news group, internet telephony. तो यहां से एक क्वेश्चन मुझे लगता है आपके एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा, आप लोग अलर्ट हो जाइए, एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। The internet services can be classified in the following four different. ये इंटरनेट सर्विसेज हैं, तो इंटरनेट सर्विसेज में पहली सर्विस कौन सी है? कम्युनिकेशन सर्विसेज, जिसमें आप electronic mail, telnet, news group, internet telephony हो गया। दूसरा है इंफॉर्मेशन रिट्रीवल सर्विसेज, मींस आपकी वो इंफॉर्मेशन कहीं पर सेव हो रखी है, उसको रिट्रीव करना है। तो उसमें क्या है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, आर्ची और गॉफर, इसका आजकल बहुत नेम आ रहा है गॉफर का, ठीक है। Web services, world wide web, हालांकि इसके बारे में अब कहा जा रहा है कि किसी भी वेबसाइट में अब डब्ल्यू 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 वाला यूज ना भी करते हैं तो भी वो आती। तो कल कल क्या मतलब कुछ समय पहले मैं कहीं पढ़ रहा था, जिन्होंने इंटरनेट इन्वेंट किया था, इसका डब्ल्यू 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 का का नाम रखा था कि कोई भी वेबसाइट से पहले डब्ल्यू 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 रखा जाएगा, उन्होंने कहा उस समय उन्होंने गलती करी, मीन्स कि उसकी जरूरत ऐसी नहीं थी। फिर है तीसरा video conferencing, point to point and multi point. तो अगर हम बात करेंगे इंटरनेट सर्विसेज के फोर डिफरेंट कैटेगरी क्या है, तो पहला आएगा कम्युनिकेशन सर्विसेज, दूसरा आएगा इंफॉर्मेशन रिट्रीवल सर्विसेज, फिर आएगा वेब सर्विसेज और फिर आएगा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग। ये ध्यान रखिएगा आप तो, ठीक है। ईमेल तो आपको पता है सब कुछ। Usenet, it allow sending a message information on a varied subject on to an electronic bulletin board for everyone to refer it. तो एक तरह से इलेक्ट्रॉनिक बुलेटिन है ये, जहां पर आप किसी को भी रेफर कर सकते हैं। गॉफर, मैंने बोला था गॉफर बहुत फेमस हो रहा है आजकल। It allows access and retrieval of information of variety of subject like reference material, magazine article, government document, speeches. तो कोई मुझे बता सकता है ये जो गॉफर है आजकल के किस या ट्रेडिशन टाइम के किस फैसिलिटी का सॉल्यूशन है? यूट्यूब में कोई आंसर कर सकता है?
बोलिए।
पता नहीं सर।
एग्जाम सिर्फ शिफ्ट हुआ है, कैंसिल नहीं हुआ है, इसलिए अलर्टनेस रखिए। ये पता है किसका सब्स्टिट्यूट आया है? किसका लिखा मैंने?
पता।
लाइब्रेरी।
लाइब्रेरी। केवल फर्क क्या आया, इस लाइब्रेरी में आमतौर पर ये चीज गवर्नमेंट डॉक्यूमेंट आमतौर पर नहीं मिलते थे, ठीक है। तो ये सारी चीजें अब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में वहां मिल रही हैं, स्कैन कॉपी या जिस जो भी फैसिलिटी से प्रोवाइड कर रहे हैं, ठीक है। फिर आया file transfer protocol. F T P allows transfer of files from one system to another. उसके बाद है internet relay chat I R C. It allow access to forums where user can have online real time discussion across the globe. तो एक तरह से जब जूम वगैरह की बात करेंगे तो वो भी इंटरनेट रिले चैट का ही एक एग्जाम्पल है। World Wide Web, this facility organizes internet related resources which makes the information access quite easy. The documents are linked together. Anyone wishing to put certain information on internet can do by carrying on his अपना वेबसाइट बना के, वेब पेज बना के वो सारी इंफॉर्मेशन को सबके सामने ला सकता है, ठीक है। अब बात आती है evolution of E F T system, evolution of E F T system और committee of on mechanization of cheque handling. तो E F T electronic fund transfer है ना, तो वहां पर चेक हैंडलिंग में भी कुछ जो चेंजेज आए, तो उसमें American banker association introduce MICR, ये नाइनटीन फिफ्टी फोर में आ गया था माइकर, ठीक, माइकर टेक्नोलॉजी आ गई थी, ठीक है। आप क्या बोला यहाँ पे कि first step forward the mechanization of the cheque clearing system which later paved the way of introduction. तो अब वहाँ पे ई एफ टी का आ गया। अब यहाँ पे नाइनटीन सिक्सटी एट में फिर स्कोप है, यहाँ पर special committee on paperless entries, तो यहाँ पे यू एस ए में इसका सेटअप हुआ। फिर यहाँ पे ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस आए, ठीक है। Since then there have been rapid strides in the automated, यहाँ सब आया। फिर पीओएस सिस्टम आ गए। उसके बाद सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट आया हमारा, स्विफ्ट के थ्रू आया। By this time bank started using network system of A T M. The final development of E F T system has been the private card system like, फिर वहाँ पे वीजा, मास्टर, अमेरिकन एक्सप्रेस के कार्ड आने लग गए, ठीक है। उसके बाद The widely adopted definition of E F T, E F T की डेफिनेशन है section one zero five article four A of the Uniform Commercial Code. U S A के कुछ कोड, कोड का मतलब एक एक्ट या लॉ, ठीक है। Fund transfer system mean a wire transfer network, automatic clearing house and other communication system, ठीक है। यहाँ पर in U S A interbank payment are process and settle primary through, तो वहाँ पर उन्होंने बोला चेक क्लियरिंग सिस्टम हो गया, automatic clearing house, card network, Fed wire और चिप, ये आपको CAIIB में याद करना पड़ेगा, और national settlement system N S S S. In India A T M, P O S, N E F T, R T G S, card, N E C, C T S, I M P S, U P I and more E F Ts, ठीक है। Structured message transfer using SWIFT, तो हमने आपको एक दिन एक दिन जब डिस्कशन हो रहा था पूछा था कि स्विफ्ट क्या करता है, तो स्विफ्ट स्विफ्ट क्या करता है, सिंपल स्ट्रक्चर्ड मैसेज को ट्रांसफर करता है, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म भी कभी पूछ लेता है, society for world wide interbank financial telecommunication है। ये जो टेलीकम्युनिकेशन है आपके एग्जाम में जब आता है तो टेलीकम्युनिकेशन की जगह ट्रांसफर या ट्रांसफर यूज करता है या ट्रांसमिशन भी यूज कर लेता है, ठीक है, लेकिन यह क्या है, टेलीकम्युनिकेशन। तो स्विफ्ट की स्टार्ट हो गई और स्विफ्ट में क्या है, SWIFT operate a financial messaging platform being together, इतने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन इसमें लगे हुए हैं और अक्रॉस दो सौ पंद्रह कंट्रीज में दो सौ पंद्रह कंट्रीज में स्विफ्ट यूज होता है। It facilitate a variety of financial applications, business intelligence, reference data and most recently compliance service. The network and the members exchange more than twenty two, तो ये तो एक डेटा टाइप का है इसमें। और <clears throat> SWIFT is wholly owned by its member bank, खुद ही बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन मिलके से बना रखा है। It basically a message transmission system. देखो बिल्कुल क्लियर लाइन लिखी हुई जो मैंने बताया था आपको। All the transactions are process without the exchange of paper, bank note, cheque, draft etcetera. As such it is a true epitome of paperless banking. तो ये रियल में एक तरह से पेपरलेस banking का एक एग्जाम्पल है। In India all nationalised bank are members of SWIFT, सभी लोग हैं, ठीक। मेन फीचर, एक क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछ सकता है कि आउट ऑफ these कौन सा फीचर स्विफ्ट का नहीं है। It is operational throughout the year, twenty four hour a day. Transmission of messages to any part of the world almost immediate. All the message format of interbank transaction are standardized. At present, about four hundred different standardized format are used by the, means एक मैसेज का स्टैंडर्ड होता है, लाइन लिखने का तरीका होता है, तो उसकी बात कर रहा है क्या है स्टैंडर्ड।
All message are acknowledge, या तो एक्सेप्ट होंगे या रिजेक्ट होंगे। Information is confidential and protected against unauthorized disclosure and tampering. Swift assumes financial liability for the accuracy and timely delivery. वो कहता है कि भाई इसकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी है एक्यूरेसी की और टाइमली डिलीवरी की। Method of transfer is cost, मतलब बहुत चीपर टाइप का। Major message type, standard message, जैसे बात हुई थी ना स्टैंडर्ड मैसेज फॉर्मेट्स, तो उसमें क्या है, फॉलोइंग बिजनेस एरियाज में customer transfer and cheque, financial institution transfer, financial trading, collection and cash letters, documentary credit and guarantee, securities, precious metal and syndication, traveller cheque, cash management and customer status, supporting system messages. ठीक है। In addition format message are also permitted, enabling to sort of message. Security क्या है स्विफ्ट में? स्विफ्ट में सिक्योरिटी की बात करता है। The responsibility of SWIFT with respect to security of data messages is between the regional processor. SWIFT does not assume any responsibility of message between the regional processor and the bank. वो क्या करता है, देखो इसमें क्या बोला इसने कि एक बैंक है, यहाँ से रीजनल प्रोसेसर पर गया, रीजनल प्रोसेसर से दूसरे रीजनल प्रोसेसर पर गया और वहाँ से फिर बैंक में गया। तो स्विफ्ट जो रेस्पॉन्सिबिलिटी ले रहा है वो इनके बीच की ले रहा है। कह रहा है इसकी मेरी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो उनका रीजनल प्रोसेसर वहां तक, ठीक है। The system feature in SWIFT provides for protecting the network against unauthorized accesses access and protection of transmission against loss or mutilation of message, error in transmitter. तो इसको कहता है कि सब कुछ से प्रोटेक्ट करता है स्विफ्ट जो है। सिक्योरिटी फीचर जो उसमें है वो नेटवर्क में अनऑथराइज एक्सेस और इन सब से कि वो क्या करेगा कि आपका कोई म्यूटिलेशन नहीं हो सकता, उसमें बीच में बदल नहीं सकता, एरर नहीं हो सकती, और प्राइवेसी और फ्रॉडुलेंट चेंजेस को वो नहीं करता। की ऑथेंटिकेशन मैकेनिज्म, एक क्वेश्चन यहाँ इस जो भी हम पढ़ रहे हैं इससे आ सकता है। Swift authentication mechanism is an approved and automated version of the telegraphic text keys traditionally used for authentication of the confirmation of amount in message between bank. It is automatically calculated on the entire message text. This ensure that any change in the message would be detected. तो एक ऑटोमेटिकली कैलकुलेटेड वैल्यू होती है उस मैसेज की, अगर कहीं पर भी कुछ चेंज होगा तो क्या होगा, वो वैल्यू चेंज हो जाएगी। इंक्रिप्शन, इंक्रिप्शन का मतलब था कोडिंग करना। Is a security control to ensure data confidentiality. It is done on the SWIFT network and is available to the users. ठीक, चेकसम, एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में चेक सम से नाम से होगा, देखना ध्यान रखना। It is a security control to prevent automatic changes during transmission. It uses as a part of mechanism both the text and the receiver's address. तो यहाँ पर इसने बोला कि जो चेकसम है एक सिक्योरिटी कंट्रोल है, प्रिवेंट ऑटोमेटिक चेंजेस, कुछ भी ट्रांसमिशन में अगर बीच में कुछ चेंज होगा तो ये चेकसम पकड़ लेगा, जो अभी हम बोल रहे थे कि एक न्यूमेरिक वैल्यू होती है। It is it uses as a part of mechanism both the text and receivers addresses. ठीक है, फिर क्या है, डेवलपमेंट इन स्विफ्ट। तो डेवलपमेंट इन स्विफ्ट की बात करेंगे तो इसमें अभी रिसेंट वाला एक एग्जाम्पल दिया हुआ है। After the dollar eighty one million Swift fraud attack on Bangladesh bank and frauds to Indian bank, the Swift interbank messaging platform immediately put new safeguard in place of the order to neutralize risk. Bank were also provided by R B I to put security measures to in place of the avoid fraud and crime through Swift. Swift announced a new payment controls feature in October two thousand twenty, twenty-eight, uh, eighteen, which could be used to monitor and protect core payment across the global financial system. Swift, अब यहाँ पे G P I word आपके एग्जाम में पूछ सकता है। G P I, a new standard in global payment, was announced to enable financial institution to send and receive fund quickly and security securely to anyone, anywhere in the world, with full transparency of the messages throughout its client. Throughout, ये क्या लिखा हुआ बुक में,
It's cycle होगा, इट्स होगा।
its cycle. ठीक है। Swift G P I dramatically improves cross-border payments across the correspondent banking network. Another important feature of Swift G P I is the ability to immediately stop a payment at any point in the payment chain. Bank will be able to stop payment. Means यहाँ से यहाँ गया, यहाँ से यहाँ गया, डेस्टिनेशन में पहुंचने से पहले कहीं पर भी अगर पेमेंट को रोकना होगा तो रोक सकते हैं, regardless to where it is in the payment chain. In addition, every bank in the payment chain would be notified at the same time. This feature will help to reduce the cross-border frauds.
अच्छा, आज एक छोटी सी प्रॉब्लम चल रही नेटवर्क में, ये सिस्टम जो है हमारा सपोर्ट नहीं कर रहा है, तो इस क्लास को हमें रोकना पड़ेगा क्योंकि वो बार बार वहाँ से बीप आ रही है मेरे पास। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसको आगे पूरा कार्य करेंगे। ठीक है, आप लोगों ने टाइम दिया था, thank you. और जितने भी यूट्यूब में हैं, यूट्यूब में अच्छा बुक में बोल रहे हैं कि आई एट टी एस ही है, I eight T S, it's नहीं होगा। तो एक आई एट टी एस इसका कुछ कोडिंग में कुछ टेक्नोलॉजी का या किसी का नाम होगा। ठीक है, और आप सभी को एक बात का thank you मैं कहना चाहता हूँ कि आप जो वीडियो हमने बनाया था वो वीडियो शायद आई आई बी एफ तक पहुँचा है, और नहीं तो आई आई बी एफ इतनी जल्दी ये काम नहीं करता। तो इसी तरह से अगर हम कोई जेन्युइन कॉज की बात करते हैं, अभी भी छब्बीस सत्ताईस वाली जो बात चल रही है वहाँ भी कई स्टेट में इलेक्शन है। ठीक है, तो देखें क्या करता है। हम तो ये कह रहे हैं कि अब डेट चेंज ना करें, अगर किसी का इलेक्शन है तो उनको एक मौका एक महीने बाद री री एग्जाम करा के दे दे, लोग एग्री हो जाएंगे। तो एक आई आई बी एफ को ये थोड़ा सोचना चाहिए कि वो कैसे होगा, लेकिन उसके लिए कोई जेन्युइन रीजन अगर है तो उसको मान लेना चाहिए उसे। ठीक है, तो हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। ये थोड़ा सा आज दिक्कत हो रही है हमको। ठीक है, ओके, thank you.
ठीक।
और बाकी आप लोग स्टडी करते रहें।
Thank you sir. Sir एक क्वेश्चन पूछना था, पूछूं क्या?
हाँ पूछो पूछो।
सर एक सपोज।